हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक्टिवा 7G के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। होंडा अपनी एक्टिवा 7G का नया मॉडल को बहुत ही जल्द लॉन्च करने वाली है, जिसमें दोस्तों अब आप लोगों को नया डिजिटल मीटर कंट्रोल के साथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और सिंगल चैनल एबीएस जैसे काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले दोस्तों अगर हम लोग इस स्कूटर के लुक के बारे में बात करें तो लुक्स वगैरह दोस्तों आप ही लोग बताइए कि आप लोगों को अब इसका जो नया लुक है आप लोगों को कैसा लग रहा है। नीचे कमेंट बॉक्स पे अपना ओपिनियन जरूर लिखेगा। फीचर्स के बारे में बात करी जाए तो उसमें दोस्तों आप लोग को कंप्लीट LED Lighting setup दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अब आप लोगों को नया डिजिटल मीटर कंसल्ट दिया जाएगा, जिसमें कि दोस्तों आप लोगों को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ जो है जीपीएस के साथ टर्न बाय टर्न नेविगेशन वगैरह ये सभी फीचर्स दिए जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों इस पे जो आप लोग को हेच स्मार्ट वाला फीचर्स तो मिलेगा ही, जो आप लोगों को कीलरस फीचर्स दिया जाता था वो आप लोग को फीचर्स आप लोग को अब भी देखने को मिलेंगे। बाकी इस पे दोस्तों आप लोग को सेफ्टी वाइट साइड इस 10 इंजन का टॉप सेंसर के साथ जो है सिंगल चैनल एबीएस भी देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों इस पे जो आप लोगों को यूएसबी चार्जिंग पॉइंट वगैरह ये सभी फीचर्स अब आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इंजन दोस्तों पहले के तरह ही रहने वाला है, जो कि 109.51 सीसी का रहेगा, जिसमें दोस्तों लगभग आप लोग को 7.73 bhp के आसपास में पावर और 8.9 Nm तक का टार्क देखने को मिलेगा। जो कि ये जो स्कूटर है दोस्तों ये लगभग आप लोगों को 45 से लेकर 50 कैंपेन के आसपास में माइलेज निकाल के देगा। जो कि यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस पे आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ सेल्फ स्टार्ट ही देखने को मिलेंगे, किक स्टार्ट वगैरह देखने को नहीं मिलने वाली हैं। प्राइसिंग के बारे में बात करी जाए तो अब इसका जो ऑन रोड प्राइस है ये लगभग दोस्तों आप लोग को एक लाख पाँच हज़ार रुपये से लेकर एक लाख दस हज़ार रुपये के आसपास में देखने को मिल सकती है। बाकी लॉन्च के बारे में बात करी जाए तो इस स्कूटर को दोस्तों 2025 तक में होंडा कंपनी हमारे इंडियन टूलर मार्केट पे लॉन्च कर देगी। तो इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना है। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।